और इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दें, Bihar से, Bihar के Sonepur के हरिहरनाथ मंदिर पहुंचा Lalu का परिवार। Sonepur के baba harihar nath मंदिर में पूजा अर्चना की। Lalu yadav के साथ उनकी बेटी राबड़ी, उनकी पत्नी राबड़ी, रोहिणी मीसा ने भी पूजा अर्चना की। सारण में कल rohini acharya का जनसंपर्क अभियान है और रोहिणी के जनसंपर्क अभियान में lalu yadav भी मौजूद रहेंगे। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं हरिहरनाथ मंदिर, और कल शुरुआत की जाएगी रैली की और आज आशीर्वाद लिया है lalu yadav के साथ उनकी पत्नी राबड़ी देवी, मीसा भारती और rohini acharya भी इस बार चुनावी मैदान में उतरी हैं और यहाँ परिवार के साथ पूजा अर्चना करते हुए हरिहरनाथ मंदिर की ये तस्वीरें हैं। Sonepur की ये तस्वीरें आप दिखा रहे हैं। हमारे सहयोगी सौरभ भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सौरभ, कल आगाज होगा और आज भगवान का आशीर्वाद भगवान के दर पर rohini acharya भी अब कूद चुकी हैं चुनावी मैदान में।
जी बिल्कुल, कल rohini acharya का एक तरीके से कहें तो ग्रांड ओपनिंग की जाएगी। पिता Lalu Prasad Yadav और राजेडी के सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav साथ में रहेंगे। कल करीब 10 बजे के आसपास rohini acharya अपने पिता के साथ सारण की यात्रा पर निकलेगी। और सबसे बड़ी बात है कि पहले जो चर्चा जोरों से थी कि rohini acharya सारण लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ सकती है, लेकिन अब यह बिल्कुल कंफर्म हो गया है कि केवल औपचारिक ऐलान होना बाकी है। तो अब यह तय हो चुका है कि rohini acharya जो है वो सारण लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेगी और ये ऐसे भी Lalu परिवार का परंपरागत सीट माना जाता है। हालांकि यहाँ पर Lalu Prasad Yadav की भी हार हुई है, राबड़ी देवी की भी हार हुई है। मौजूदा समय में अगर देखें तो वहाँ राजीव प्रताप रूडी जो हैं वो वर्तमान में वो एमपी हैं वह सारण से, लेकिन अब यह तय माना जा रहा है कि इस बार rohini acharya जो हैं वो लोकसभा का चुनाव लड़ेगी और कल चुनावी यात्रा या चुनावी प्रचार का जो शुभारंभ होगा वो अपने पिता के साथ करेगी।
जी
आज उससे पहले Lalu परिवार यानी Lalu Prasad Yadav के साथ साथ राबड़ी देवी, मीसा भारती, rohini acharya Sonepur के हरिहरनाथ मंदिर में पहुंची। वहां उन्होंने पूजा किया, Lalu Prasad Yadav ने खुद आरती की और उसके बाद मीडिया से बात करते हुए मीसा भारती ने यह कहा कि यहाँ पर हम अपने पूरे परिवार के लिए आशीर्वाद मांगने आए हैं।
जी
तो निश्चित रूप से चुनावी मैदान में उतरने से पहले rohini acharya आज जाके हरिहरनाथ मंदिर में भगवान का दर्शन की और कल।
बिल्कुल सौरभ, और देखिए इससे राजनीति, जब से rohini acharya राजनीति में आई, आपने देखा Bihar की राजनीति भी गर्मा गई और कल ग्रैंड ओपनिंग कह सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे। उनकी पत्नी राबड़ी, रोहिणी मीसा ने भी पूजा अर्चना की। सारण में कल rohini acharya का जनसंपर्क अभियान है और रोहिणी के जनसंपर्क अभियान में lalu yadav भी मौजूद रहेंगे।